ओम श्री गणेशाय नमः। वामन अवतार को लेकर श्रीमद् भगवद गीता में एक कथा काफ़ी प्रचलित है। इनको दक्षिण भारत में उपेंद्र के नाम से भी जाना जाता है। द्वादशी तिथि को मनाए जाने के कारण इसे वामन द्वादशी भी कहते हैं, जिसके अनुसार एक बार देवताओं और दैत्यों के बीच भीषण युद्ध हुआ, जिसमें दैत्य पराजित हुए तथा जीवित दैत्य मृत दैत्यों को लेकर अस्ताचल की ओर चले गए। दैत्यराज बलि इंद्र वज्र से मृत्यु को प्राप्त हो गए। तब दैत्यराज गुरु ने अपनी मृत संजीवनी विद्या से दैत्यराज बलि को जीवित कर दिया, साथ ही अन्य दैत्यों को भी जीवित और स्वस्थ कर दिया। इसके बाद गुरु शुक्राचार्य ने राजा बलि के लिए एक यज्ञ का आयोजन किया और अग्नि से एक दिव्य बाण और कवच प्राप्त किया। भक्त शिरोमणि प्रहलाद के पुत्र विरोचन से महाबाहु बलि का जन्म हुआ। बलि महाबलवान, धर्मज्ञ, सत्यप्रतिज्ञ, जितेंद्रिय, नित्य धर्मपरायण, पवित्र और श्रीहरि के प्रियतम भक्त थे। उन्होंने इंद्र सहित संपूर्ण देवताओं और मरुदगणों को जीत कर तीनों लोकों को अपने अधीन कर लिया था। बलि को अपने बल का बड़ा अभिमान था। दिव्य बाण की प्राप्ति के बाद राजा बलि स्वर्ग लोक पर एक बार फिर आक्रमण करने के लिए चल दिए। असुर सेना को आता देख इंद्र समझ गए कि इस बार देवतागण असुरों का सामना नहीं कर पाएंगे। ऐसे में देवराज इंद्र सभी देवताओं के साथ स्वर्ग छोड़कर चले गए। परिणाम स्वरूप स्वर्ग पर राजा बलि का आधिपत्य स्थापित हो गया और दैत्य गुरु शुक्राचार्य ने राजा बलि के स्वर्ग पर अचल राज के लिए अश्वमेध यज्ञ का आयोजन करवाया। देवराज इंद्र को राजा बलि की इच्छा के बारे में पहले से ही ज्ञात था और यह भी पता था कि यदि राजा बलि का यज्ञ पूरा हो गया तो दैत्यों को स्वर्ग से कोई नहीं निकाल सकता। ऐसे में सभी देवी देवता काफ़ी चिंतित हो गए और श्री हरि भगवान विष्णु के शरण में जा पहुँचे। इंद्रदेव ने अपनी पीड़ा बताते हुए श्री हरि से सहायता के लिए विनती की। देवताओं को परेशान देख भगवान विष्णु ने सहायता का आश्वासन दिया और कहा कि मैं वामन रूप में देवराज इंद्र की माता अदिति के गर्भ से जन्म लूँगा। महर्षि कश्यप अपने पुत्र इंद्र को राज्य से वंचित देख उनके हित की इच्छा से भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए अपनी पत्नी सहित तपस्या करने लगे। उनकी तपस्या से संतुष्ट होकर भगवान विष्णु भगवती लक्ष्मी के साथ प्रकट हो गए एवं उन्होंने महर्षि कश्यप से वरदान मांगने को कहा। तब कश्यप जी बोले, भगवान, दैत्यराज बलि ने तीनों लोकों को बलपूर्वक जीत लिया है। आप मेरे पुत्र होकर देवताओं का हित कीजिए। किसी भी उपाय से बलि को परास्त करके मेरे पुत्र इंद्र को त्रिलोकी का राज्य प्रदान कीजिए।
भगवान विष्णु तथास्तु कह, कहने लगे। कश्यप जी के कहने पर माता अदिति पयोव्रत का अनुष्ठान करती हैं, जो कि पुत्र प्राप्ति के लिए होता है। समय पाकर विष्णु ने ही, विष्णु जी ने ही कश्यप की धर्मपत्नी अदिति की कोख से ब्रह्मचारी वामन के रूप में भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी को धरती पर पांचवा अवतार लिया। उनके जन्म के पश्चात समस्त देवता एवं महर्षियों ने आकर उनकी स्तुति की। महर्षि कश्यप ऋषियों के साथ उनका उपनयन संस्कार करते हैं। वामन बटुक को महर्षि पुलह यज्ञोपवीत, अगस्त्य ने मृगचर्म, मरीचि ने पलाशदंड, सूर्य ने छत्र, भृगु ने खड़ाऊं, सरस्वती ने रुद्राक्षमाला तथा कुबेर ने भिक्षा पात्र दिया। तब भगवान वामन ने प्रसन्न होकर उन देवताओं से कहा, देवताओं, बताइए इस समय मुझे क्या करना है? देवता बोले, भगवान, इस समय राजा बलि यज्ञ कर रहा है, अतः ऐसे अवसर पर वह कुछ देने से इनकार नहीं कर सकता। प्रभु, आप दैत्यराज से तीनों लोक मांग कर इंद्र को देने की कृपा करें। भगवान ने कहा, ठीक है। तत्पश्चात भगवान वामन पिता की आज्ञा लेकर बलि के पास जाते हैं। उस समय राजा बलि नर्मदा नदी के उत्तर तट पर अंतिम यज्ञ कर रहे होते हैं। वामन अवतारी श्री विष्णु राजा बलि के पास पहुंच जाते हैं। क्या भगवान की भक्त वत्सलता है? समस्त सृष्टि के निर्माता स्वयं कुछ मांगने चले हैं। देवताओं के कहने पर भगवान वामन बलि की यज्ञशाला में पहुंचे। भगवान वामन को ब्रह्मचारी के रूप में आया देखकर बलि सहसा उठकर खड़े हो गए एवं अर्धपाद्य से उनका पूजन किया और बोले, राजा बलि वामन को देखकर पूछते हैं कि आप कौन हैं? तब वामन उत्तर देते हैं कि हम ब्राह्मण हैं। बलि फिर प्रश्न करते हैं, तुम्हारा कहाँ वास रहा है? जो संपूर्ण ब्रह्म सृष्टि है वही हमारा निवास है। वामन ऐसा उत्तर देते हैं। यह सुनकर राजा बलि ने सोचा कि जैसे सब लोग सृष्टि में रहते हैं वैसे ही यह ब्राह्मण भी रहता है। फिर बलि पूछते हैं कि तुम्हारा नाथ कौन है? हम सबके नाथ हैं, हमारा कोई नाथ नहीं है। वामन उत्तर ऐसा देते हैं। राजा सोचते हैं कि हो सकता है कि इनके माता पिता आदि की मृत्यु हो गई हो। तब राजा फिर से प्रश्न करते हैं, तुम्हारे पिता कौन हैं? वामन उत्तर देते हैं कि पिता का स्मरण नहीं करते, अर्थात हमारा कोई पिता नहीं है, हम ही सबके पिता हैं। हे विप्रवर, आपके दर्शन से मैं कृतार्थ हुआ। कहिए मैं आपका कौन सा प्रिय कार्य करूं? हे द्विजश्रेष्ठ, आप जिस वस्तु को पाने के उद्देश्य से मेरे पास पधारे हैं उसे शीघ्र बताइए, मैं अवश्य दूंगा। भगवान वामन बोले, महाराज, मुझे केवल तीन कदम भूमि का दान कीजिए, क्योंकि भूमिदान सब दानों में श्रेष्ठ है। इससे दाता और याचक दोनों स्वर्गगामी होते हैं। यह सुनकर बलि ने प्रसन्नतापूर्वक कहा, बहुत अच्छा।
तत्पश्चात बलि ने विधि पूर्वक भूमिदान का संकल्प किया। बलि को ऐसा करते देख उनके पुरोहित शुक्राचार्य जी बोले, राजन, ये कोई साधारण ब्रह्मचारी नहीं, अपितु स्वयं भगवान विष्णु हैं और तीन कदम भूमि में तुम्हारा संपूर्ण राज्य हड़प लेना चाहते हैं। अतः तुम इन्हें कोई और वस्तु दान करो, भूमि भूमि मत दो। बलि ने बोला, गुरुवर, इससे अधिक भाग्य की बात और क्या हो सकती है कि जिनकी प्रसन्नता के लिए मैं यज्ञ कर रहा हूँ, वे ही भगवान विष्णु स्वयं याचक बनकर पधारे हैं। आज मैं धन्य हो गया। उनके लिए तो मुझे मेरा जीवन तक दे डालने में संकोच न होगा। अतः आज इन ब्राह्मण देवता को मैं तीन लोक तक दे डालने में संकोच नहीं करूँगा। ऐसा कहकर बलि ने बड़े प्रेम से ब्राह्मण रूपधारी भगवान विष्णु का पूजन किया एवं हाथ में जल लेकर भूमिदान का संकल्प किया और बोले, हे ब्राह्मण, आज आपको भूमिदान देकर मैं अपने को धन्य मानता हूँ। आप अपनी इच्छा अनुसार इस पृथ्वी को ग्रहण करें। बलि के इतना कहने पर भगवान ने अपना वामन रूप त्याग कर विराट रूप धारण कर लिया और एक कदम में पूरी पृथ्वी तथा दूसरे कदम में पूरे स्वर्ग को आवृत कर लिया। फिर बोले, बलि, अब तीसरा कदम कहाँ रखूँ? बलि ने बोला, भगवान, कृपा करके अपना तीसरा कदम मेरे सिर पर रख दीजिए। बलि की सत्यवादिता से प्रसन्न होकर भगवान बोले, हे बलि, तुम मेरे परम भक्त हो। सावर्णी मनवंतर में तुम इंद्र बनोगे। तब तक विश्वकर्मा के बनाए हुए सुतल लोक में रहो। वहाँ मैं स्वयं तुम्हारी, तुम्हारे अनुचरों की और भोग सामग्री की भी सब प्रकार के विघ्नों से रक्षा करूँगा। हे वीर बलि, तुम वहाँ सदा सर्वदा मुझे अपने पास ही देखोगे। मेरे प्रभाव से तुम्हारा आसुरी भाव नष्ट हो जाएगा। भगवान की आज्ञा पाकर बलि सुतल लोक को चले गए। इस प्रकार भगवान ने बलि से स्वर्ग का राज्य लेकर इंद्र को दे दिया और स्वयं उपेंद्र बनकर सारे जगत पर शासन करने लगे। बलि सहर्ष भगवान की आज्ञा का पालन करते हैं। इससे प्रसन्न होकर विष्णु बलि से वरदान मांगने के लिए कहते हैं। इस पर राजा बलि दिन रात भगवान को अपने पास दिव्य लोक में रहने का वर मांगते हैं तथा भगवान विष्णु अपना वचन पालन करते हुए राजा बलि का द्वारपाल बनना स्वीकार करते हैं, जिन्हें फिर बाद में देवी लक्ष्मी राजा बलि से वर मांगकर मुक्त करवा लेती हैं। भगवान वामन की कृपा से इंद्र ने तो अपना खोया राज्य पा ही लिया और बलि की सत्यनिष्ठा से प्रसन्न होकर भगवान स्वयं उनके द्वारपाल बनने को तैयार हो गए।
क्या भगवान की करुणा है, क्या उनकी उदारता है कि उन्हें अपने भक्त का द्वारपाल बनने तक में संकोच नहीं है। वे ही प्रभु अंतर्यामी होकर हमारे अंतःकरण में भी द्वारपाल बने हुए हैं। शुभ विचार, शुभ प्रवृत्ति से वे प्रसन्न होते हैं और भीतर ही भीतर सामर्थ्य देते हैं। अशुभ विचार, अशुभ प्रवृत्तियों को रोकते टोकते हैं। काश उन वामन को, उन नन्हे नारायण अंतर्यामी ईश्वर को अपना परम सुहृद, परम हितैषी, परम प्रेमास्पद जानकर बलि की नाई उन्हीं की प्रसन्नता हमारा जीवन हो जाए तो फिर वे हमसे दूर नहीं और हम उनसे दूर नहीं, वे हमसे अलग नहीं और हम उनसे अलग नहीं। यह बोध भी आसान हो जाएगा। वामन अवतार की जयंती अथवा वामन द्वादशी की यह कथा पूरी होती है। अभी आप सभी मेरे साथ बोलिए, जय श्री वामन अवतार जी की। श्रीमन नारायण नारायण नारायण, भजमन नारायण नारायण नारायण, लक्ष्मी नारायण नारायण नारायण, सत्य नारायण नारायण नारायण, श्रीमन नारायण नारायण नारायण, भजमन नारायण नारायण नारायण। कृपया इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय श्री गणेश, जय श्री वामन जी।